गुड मॉर्निंग बच्चों, glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है बच्चों प्रिज्म द्वारा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, dispersion of light by a prism. और दूसरा इसमें फिर वही पढ़ना आपने, प्रिज्म द्वारा अवशोषण spectrum, absorption spectrum by a prism. ठीक है बच्चों, बच्चों फिर एक बार सॉरी आपको कहना चाह रहा हूँ, ये वीडियो जब मैंने पहले बनाई थी बच्चों तो उस समय जो है जब मैंने इसको देखा तो इसमें जो है साउंड की प्रॉब्लम हुई, और बच्चों जो है जो मैंने पहले समझा रखा था मैं उसी को आपको दोबारा समझा रहा हूँ, एक बार फिर सॉरी। <clears throat> तो बच्चों यहाँ पर जो है सबसे पहले सर आइजक न्यूटन ने सोलह सौ छियासठ ईस्वी में प्रयोग किया। ठीक है बच्चों, उन्होंने जो है जो श्वेत प्रकाश है बच्चों, श्वेत प्रकाश अर्थात V I B G Y O R, ठीक है बच्चों, ये सात कलर्स हैं। ठीक है बच्चों, इन्होंने यहाँ पर जो है जब प्रिज्म में जो है श्वेत प्रकाश को गुजारा, अर्थात जब ये श्वेत प्रकाश होता बच्चों तो ये एक एक ही होता है, व्हाइट लाइट कहते हैं जिसको। ठीक है बच्चों, ये सात रंग जो हैं एक ही होते हैं। ठीक है, लेकिन जब इसको प्रिज्म में गुजारा जाता है बच्चों, थोड़ा आप ध्यान देंगे बच्चों, ये देख रहे हैं बच्चों, ये सात, ये देखो बच्चों, ये सात रंग जो हैं एक साथ आते हैं बच्चों। ठीक है, इस प्रकार से सात रंग इसी के साथ हैं, ये सात रंग इसी में सात रंग हैं, इसको कहते हैं बच्चों व्हाइट लाइट, श्वेत प्रकाश। <clears throat> सॉरी बच्चों, जब उन्होंने इसको प्रिज्म से गुजारा, ठीक है बच्चों, ठीक है, तो प्रकाश का मार्ग ये होना चाहिए था, इस प्रकार से प्रकाश को सीधे चले जाना चाहिए था, लेकिन जो है जो पर्दा उन्होंने यहाँ पर लगाया बच्चों, श्वेत पर्दा लगाया, उन्होंने देखा कि हमें सात रंग प्राप्त हो रहे हैं। ठीक है बच्चों, सबसे नीचे बैंगनी, indigo, blue, green, yellow, orange and red, there are seven colours on screen. वहां पर सात रंग जो हैं हमको पर्दे पे मिल रहे हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है इस प्रिज्म ने श्वेत प्रकाश को जो कि अपने सात रंगों को एक साथ ला रहा था, उसको उसके अवयवी रंगों में विभक्त कर दिया बच्चों। ठीक है बच्चों, इसी को कहते हैं वर्ण विक्षेपण, dispersion oflight. ठीक है बच्चों, श्वेत प्रकाश जो कि अपने सात रंगों को एक साथ ला रहा था, इस प्रिज्म ने क्या कर दिया है, इन सात रंगों को।
अलग अलग कर दिया है, अर्थात अपने अवयवी रंगों में विभक्त कर दिया, इनको बिखेर दिया है बच्चों। और पर्दे पर जो है बच्चों हमको प्रकाश की एक रंगीन पट्टी बैंड दिखाई देता है, रंगीन पट्टी बैंड कहेंगे इसको, और इसी को बच्चों कहा जाता है स्पेक्ट्रम। इसी को क्या कहा जाता है? स्पेक्ट्रम। और ये सतत होता है, अब मैं आगे आपको बताऊंगा, सतत होता है बच्चों। अभी तो आपको ये सात रंग दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसमें करोड़ों कलर्स होते हैं बच्चों, इसको मैं आगे आपको बताऊंगा। फिलहाल अब आपको जानना है कि सात रंग को कैसे याद करेंगे बच्चों। तो आपको V I B G Y O R के रूप में इसको याद करना है इंग्लिश में, ठीक है बच्चों। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange and last one is red, ठीक है बच्चों। यदि बच्चों आपको इसको hindi में याद करना है, ठीक है बच्चों, यदि आपको hindi में इसको याद करना है तो आप, आप बोलेंगे बैनी आह पिनाला, बैनी आह पिनाला, ठीक है बच्चों। अब एक एक करके आप पकड़ो इसको। यहाँ भी है तो यहाँ बै, बै है, बै माने बैंगनी, भी माने वॉयलेट। अब आप यहाँ आई पढ़ेंगे, आई माने इंडिगो इंग्लिश में कहेंगे और नी माने नीला। यहाँ बी माने आप ब्लू कहेंगे तो यहाँ आ, आ माने आसमानी, ये लिखा है बच्चों आसमानी। यहाँ पर जी फॉर ग्रीन कहेंगे तो यहाँ ह, ह माने हरा। यहाँ वाई फॉर येलो कहेंगे तो यहाँ पी फॉर पीला। यहाँ ओ फॉर ऑरेंज कहेंगे तो यहाँ ना फॉर नारंगी। यहाँ आर फॉर रेड कहेंगे तो यहाँ ला फॉर लाल हो जाएगा, ठीक है बच्चों। ओके ओके बच्चों, आपने कलर्स याद हो जाएंगे बच्चों आपको, कक्षा दस के बच्चों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। अब बच्चों आपको बताते हैं कि एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम किसका, जो श्वेत प्रकाश का एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम क्या है बच्चों। तो जब हमने प्रिज्म से श्वेत प्रकाश को गुजारा तो बच्चों आप जानते हैं कि देखो श्वेत प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है वो 4000 एंगस्ट्रॉम से 7800 एंगस्ट्रॉम के बीच में होता है। अर्थात ये 4000 है तो 4000 1 2 3 4 5 6 7 8 इस प्रकार से जो है एक और दो के बीच में भी होगा बच्चों। तो लाखों तरंग दैर्ध्य हैं, तो क्या होगा, लाखों तरंग दैर्ध्य हैं इस श्वेत प्रकाश में, ठीक है बच्चों। तो हमको तो केवल सात रंग दिखाई दे रहे हैं बच्चों पर्दे पे, लेकिन इसमें क्या है, लाखों कलर हैं। तो ये जो पारदर्शी श्वेत प्रकाश को जब पारदर्शी पदार्थ से गुजारा जाता है तो वो क्या करता है बच्चों, कुछ कलर्स को एब्जॉर्ब कर देता है। वो इस पदार्थ की अपनी विशेषता होती है, कुछ कलर को एब्जॉर्ब कर देगा बच्चों और शेष सभी को वो क्या कर देगा, पास कर देगा। तो बच्चों आपको पर्दे पर विजिबल कितना हुआ, केवल सात कलर हुए, लेकिन बच्चों इनमें असंख्य रंग होते हैं जो कि अविरत होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं। ठीक है, आगे बच्चों कितना, आपको तो केवल सात रंग का विभेद किया आपने, लेकिन इसमें असंख्य रंग होते हैं। ये जो आपने जो स्पेक्ट्रम देखा, बैंड देखा, उसमें तो सात रंग देखे बच्चों जो आपने प्रिज्म में, लेकिन असंख्य रंग होते हैं और वो अविरत होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं, इसलिए जो है ये कंटिन्यूअस एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम होता है, सतत अवशोषण स्पेक्ट्रम होता है जो श्वेत प्रकाश का है प्रिज्म द्वारा जो बन रहा है बच्चों। ठीक है, ये देखो बच्चों, जब श्वेत प्रकाश को आप पारदर्शी पदार्थ जैसे कांच से गुजारते हैं तो बच्चों क्या होता है, कुछ कलर को तो उसने एब्जॉर्ब कर दिया, कुछ कलर को एब्जॉर्ब कर दिया, जो एब्जॉर्ब, ये देखो बच्चों ये दिखाई दे रहा है, जो एब्जॉर्ब कर दिए वो काले हो गए बच्चों, ये काली पट्टी दिखाई दे रही है बच्चों। जो ये दिखाई दे रहा है बच्चों, इसमें सात ही कलर नहीं है, इसमें लाखों कलर हैं, लेकिन आपको केवल कितने कलर, सात कलर ये विजिबल होते हैं। और इन कलरों को इस, ये देखो एक कलर को दूसरे कलर से अलग करने की कोई रेखा भी नहीं है। ठीक है बच्चों, तो समझ रहे हैं ना बच्चों आप, ये जो सात रंग आपको दिखाई दे रहे हैं, मैं ऊपर लिए चलता हूं बच्चों आपको, फिर देखो बच्चों ये जो सात रंग आपको दिखाई दे रहे हैं ये सात नहीं हैं, इसमें असंख्य रंग हैं, असंख्य रंग हैं और उनका असंख्य तरंग दैर्ध्य हैं, लेकिन आप सात रंग को ही विभेद कर पा रहे हैं बच्चों, इसलिए इसको कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम, सतत अवशोषण स्पेक्ट्रम इसको कहते हैं बच्चों। तो बच्चों इतना आ गया आपको, इतना आ गया आपको, ठीक है। इसी को हम कहते हैं प्रिज्म का अवशोषण स्पेक्ट्रम श्वेत प्रकाश के लिए। ठीक है बच्चों, अब बच्चों जो है आप, आपको आगे बताना है बच्चों। अब बच्चों सर आइजक न्यूटन का प्रयोग है बच्चों, एक प्रश्न आपसे पूछना है कि रंग प्रकाश में है या प्रिज्म में है, आपके लिए प्रश्न है, बताइए बच्चों, रंग प्रकाश में है कि प्रिज्म प्रकाश को रंग देता है? ये प्रिज्म प्रकाश को रंग देता है कि प्रकाश में ऑलरेडी रंग है, इसको हमने आपको बताना है बच्चों। इसके लिए क्या किया बच्चों, सर आइजक न्यूटन ने सोलह सौ छियासठ ईस्वी में प्रयोग किया। उन्होंने क्या किया, ये देख रहे हैं बच्चों, एक अंधेरे कमरे को लिया, ये देखो बच्चों डार्क रूम, अंधेरा कमरा उन्होंने लिया और यहां पर एक सुराख कर दिया कमरे में, एक छेद कर दिया और यहां से जो है उन्होंने ये श्वेत प्रकाश व्हाइट लाइट को VIBGYOR को गुजारा एक प्रिज्म से, गुजारा ना बच्चों प्रिज्म से। तो प्रिज्म से कितने कलर निकले, सात कलर निकले। फिलहाल तो आप सात कहेंगे, असंख्य कलर हैं, लेकिन आपको विजिबल तो सात हो रहे हैं बच्चों। सात कलर इस पर्दे पे प्राप्त हुए। ये पर्दा दिखाई दे रहा है, पर्दे पर प्राप्त हुए। अब उन्होंने क्या किया, इस पर्दे पे एक सुराख किया, ये होल किया और एक एक कलर को जाने दिया दूसरे प्रिज्म से। ये देखो दूसरा प्रिज्म जो है आपको क्या है, इस, इसके दो, इसका फलक और इसका फलक जो है इसका क्या होना समांतर होना चाहिए। दूसरे प्रिज्म से उन्होंने ये देखो पर्दे में छेद कर दिया, तो छेद कर दिया तो एक एक रंग को इन्होंने इस दूसरे प्रिज्म से जाने दिया। जब दूसरे प्रिज्म से जाने के बाद पर्दे पर देखा तो जो रंग हमने यहाँ से दिया वही रंग यहाँ प्राप्त हो रहा है। इसका मतलब अगर इस प्रिज्म में रंग देने का गुण होता प्रकाश को तो ये दूसरा रंग भी देता बच्चों। मान लीजिए बच्चों मैंने किसी व्यक्ति को पचास रुपये दिए और उन उसने मुझे पचास ही रुपये दिए, इसके मतलब उसके पास कोई पैसा नहीं है, कोई रुपया नहीं है। अगर ये प्रिज्म इस पहले वाले प्रिज्म से पर्दे से हरा रंग आया इस प्रिज्म पे और इस प्रिज्म ने जो है केवल हरा ही रंग दिया, इसका मतलब इस प्रिज्म में कोई ऐसा गुण नहीं है कि प्रकाश को रंग दे सके। इस प्रकार हमने बारी बारी से क्या किया बच्चों, एक एक रंग पर्दे पर डाला तो हमको वही रंग प्राप्त हुआ। इसका मतलब रंग प्रकाश में है। रंग किस में है बच्चों? रंग तरंग दैर्ध्य किस में है? प्रकाश में है। ठीक है बच्चों, प्रकाश में है। प्रिज्म रंग नहीं देता है। प्रिज्म, प्रिज्म क्या नहीं करता बच्चों? रंग नहीं देगा, नहीं देगा किसको? प्रकाश को रंग नहीं देगा, बल्कि प्रकाश में खुद रंग है। ठीक है बच्चों, अब क्या किया बच्चों, यहां देखिए बच्चों, उन्होंने फिर क्या किया, एक फिर उन्होंने क्या किया, एक प्रिज्म ये लिया, दूसरा प्रिज्म उन्होंने लिया, इसकी फलक इसके समांतर कर दी, यहां से श्वेत प्रकाश को गुजारा तो ये सात रंग जो हैं बच्चों इस दूसरे प्रिज्म पर पड़े। तो ये क्या करता बच्चों, ये दूसरा प्रिज्म जो है फिर जो है इन सात रंगों को क्या कर लेता है, एक ही रंग में बदल देता है, श्वेत रंग में बदलता है। इससे भी स्पष्ट हो जाता है कि रंग किस में है, प्रकाश में है, प्रिज्म में नहीं है, और ये वेरीफाई हो जाता है बच्चों। ठीक है बच्चों, अब बच्चों मेन मुद्दा आता है कि वर्ण विक्षेपण का कारण क्या है। वर्ण विक्षेपण तो आपको आ गया बच्चों। वर्ण विक्षेपण का मतलब हो गया जब श्वेत प्रकाश को किसी प्रिज्म से गुजारते हैं तो प्रिज्म जो है श्वेत प्रकाश के अवयवी रंगों को विभक्त कर देता है, अर्थात वो उन उस श्वेत प्रकाश के सात रंगों को अलग-अलग कर देता है। अब यहाँ पर देखिए बच्चों, थोड़ा ध्यान देना है आपको, थोड़ा ध्यान देना है आपको। ये देखो ये प्रिज्म है, ये हमने ये देखो व्हाइट लाइट श्वेत प्रकाश V I B G Y O R prism से गुजारा। अगर इसमें कोई क्या नहीं होता, क्या नहीं होता, वर्ण विक्षेपण की क्रिया नहीं होती तो ये प्रकाश क्या होता, सीधे यहां से चला जाता। अब जो है इधर देखिए बच्चों, ये ला, ये बैंगनी रंग सबसे नीचे चला गया और लाल रंग ऊपर आ गया। तो इस मार्ग से ये कितना विचलित हुआ बच्चों, लाल रंग, डेल्टा आर हुआ ना यहां से इतना विचलित। और ये बैंगनी कितना विचलित हुआ बच्चों, ये देखिए बच्चों हुआ ना इतना विचलित, ठीक है। तो यहां पर कौन बड़ा है, यहां पर बैंगनी का डिविएशन लाल से ज्यादा है, अर्थात बैंगनी ज्यादा मुड़ रहा है किसकी, किसकी तुलना में बच्चों, लाल की तुलना में ज्यादा मुड़ा है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, ये ऐसा क्यों हो रहा है, ये जो है प्रिज्म का गुण है जिसको कहते हैं अपवर्तनांक। ये देखो इस प्रिज्म का ही गुण है, इसका गुण है, उसके कारण ये कर रहा है। देखो ठीक है बच्चों, अब प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक का सूत्र होता है एन बराबर सी बटे वी, अर्थात ये आपको लिखना बच्चों, नोट्स बनाए, पॉज करके नोट्स बना सकते हैं बच्चों, ठीक है। बहुत शॉर्ट आपको बताया जा रहा है। एन माने प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक है बच्चों। अब देखिए बच्चों कितना आ जाएगा बच्चों, <clears throat> सॉरी बच्चों, एन बराबर तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड बटे, ये तो कांस्टेंट है, ठीक है बच्चों। जब ये कांस्टेंट है तो ये एन किस पर निर्भर कर रहा है, ये भी पे निर्भर कर रहा है, इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो रहा है बच्चों। लेकिन बच्चों हमारे पास जो है डिविएशन का सूत्र है डेल्टा बराबर N minus one into A, ये अपवर्तनांक है। प्रत्येक रंग के लिए अपवर्तनांक अलग अलग हो जाता है बच्चों, ठीक है बच्चों। ये प्रिज्म का कोण है। अब हम जानते हैं बच्चों, ध्यान दीजिए, हम जानते हैं लाल रंग की चाल, लाल रंग की चाल बैंगनी से अधिक होती है। ये वी आर क्या होता है, वी बी से बड़ा होता है बच्चों। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, अपवर्तनांक निकालेंगे बच्चों, ठीक है बच्चों। ये देखिए अपवर्तनांक हम सबसे पहले निकालेंगे। तो एन किसके व्युत्क्रमानुपाती हो रहा है, वी के। अब यहां देखिए बच्चों, लाल, लाल रंग, लाल रंग के लिए अपवर्तनांक बताइए बच्चों, यहाँ लाल रंग की चाल क्या है, ये वी आर क्या है, वी आर क्या ज्यादा है। जब ये ज्यादा होगा तो ये एन आर क्या आएगा, एन आर क्या आएगा बच्चों, ये कम आएगा। और बैंगनी की चाल क्या है, कम है, तो यहां पर ये देखो ये बैंगनी की चाल रखी हमने, तो ये अपवर्तनांक क्या है, बैंगनी के लिए अपवर्तनांक क्या आ जाएगा, अधिक आ जाएगा। अब हम यहां पर चलते हैं बच्चों, अब हम डिविएशन निकालते हैं, ठीक है बच्चों। एन आर क्या है, कम है, और एन बी क्या है, ज्यादा है बच्चों। तो ये डेल्टा आर बराबर एन आर माइनस वन हो जाएगा बच्चों। यहाँ पर ये सूत्र में रखेंगे, एन की जगह पर एन आर आ जाएगा और डेल्टा के डेल्टा आर जो जिस कलर का है उसके लिए आ जाएगा। ये देखो डेल्टा आर बराबर एन आर माइनस इंटू, ये ए तो कांस्टेंट है, तो ये डेल्टा आर किसके प्रोपोर्शनल होगा, एन आर के। तो एन आर क्या है बच्चों, एन आर क्या है, कम है, तो डेल्टा आर भी क्या होगा, कम होगा। बैंगनी लाल में क्या होगा, विचलन कम होगा। अब देखो बच्चों बैंगनी के लिए कितना हो जाएगा, ये देखो N V minus one into A, ये ए तो कांस्टेंट है, एन भी क्या है बच्चों, एन भी क्या है बच्चों, अधिक है। जब ये अधिक होगा तो ये भी क्या होगा, अधिक होगा, तो डेल्टा भी अधिक हो गया और डेल्टा आर क्या हो गया बच्चों, डेल्टा आर क्या हो गया, कम। तो हमने क्या प्रूव कर दिया बच्चों, हमने क्या प्रूव कर दिया, कि बैंगनी रंग का, बैंगनी रंग का डिविएशन लाल रंग से क्या होता है, ज़्यादा होता है। ये देखिए बच्चों, बैंगनी रंग ज़्यादा विचलित होती है। अब आप हमें ये बताइए बच्चों, यहाँ पर प्रिज्म क्या कर रहा है, प्रिज्म क्या कर रहा है बच्चों, यहाँ पर प्रिज्म, जो प्रिज्म है वो उसका अपवर्तनांक, प्रिज्म का जो अपवर्तनांक है वो सभी रंगों के लिए अलग-अलग हो जा रहा है। सभी रंगों के लिए प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक बदल जा रहा है बच्चों, ठीक है बच्चों। और वो उस अपवर्तनांक के कारण क्या हो रहा है बच्चों, क्या हो रहा है, वो अलग-अलग डिविएशन एंगल उनको दे रहे हैं। जब डिविएशन एंगल अलग हो, अलग होंगे तो क्या होंगे, वो अलग-अलग एंगल पर डिफ्लेक्ट होंगे, जिसमें सबसे ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा वो आधार की ओर आ जाएगा। ये देखो बच्चों, ये किसकी ओर आ रहा है, ये किसकी ओर आ रहा है, ये प्रिज्म के आधार की ओर आ, आ रहा है। और धीरे-धीरे यहाँ से डिविएशन कम होता जाएगा और लाल किसकी तरफ जा रहा है बच्चों, ये देखो ये कहाँ जा रहा है, शीर्ष की तरफ जा रहा है, सबसे ऊपर जा रहा है, क्योंकि उसमें डिविएशन क्या है, कम है, और बैंगनी में जो है डिविएशन सबसे अधिक है। तो बच्चों मैंने आपको बता दिया कि वर्ण विक्षेपण का कारण क्या है। वर्ण विक्षेपण का मेन कारण है कि प्रिज्म में, यहाँ तो प्रकाश की चाल एक है सी, ये देखो प्रिज्म में प्रकाश की, प्रकाश के भिन्न भिन्न रंगों की चाल भिन्न भिन्न हो जा रही है, ठीक है बच्चों। प्रत्येक रंग की चाल क्या हो जा रही है, अलग हो जा रही है। उसमें लाल की सबसे ज्यादा, ज्यादा, बैंगनी की सबसे कम हो जाती है। इस चाल के कारण क्या हो रहा है, चाल के बदलने के कारण, सभी रंगों की चाल बदलने के कारण इस प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक सभी रंगों के लिए बदल जा रहा है और उसके कारण ये विचलन कोण भी बदल जा रहे हैं। और यही जो है किसका कारण है बच्चों, वर्ण विक्षेपण का कारण है। अंत में आपको बता दूं कि वर्ण विक्षेपण क्या है। श्वेत प्रकाश को जब प्रिज्म से गुजारा जाता है तो श्वेत प्रकाश जो है क्या करते, जब सॉरी बच्चों, जब श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो ये प्रिज्म जो है श्वेत प्रकाश को उसके अवयवी रंगों में, सात रंगों में विभक्त कर देता है। इस घटना को हम वर्ण विक्षेपण कहते हैं बच्चों। तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।